नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP PGT 2022 इतिहास Practice set 165 में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला Practice set 164 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP PGT इतिहास, और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से आप पिछले 164 Practice set के वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने शिक्षा में व्यावसायिक पाठ्यक्रम लागू किया? तो कौन सा सुल्तान था जिसने शिक्षा में व्यावसायिक पाठ्यक्रम लागू किया था? बलबन, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक। इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा, फिरोज शाह तुगलक। तो फिरोज शाह तुगलक ने जो है शिक्षा में व्यावसायिक पाठ्यक्रम लागू कराया, तो डी इसका राइट आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 2 है, फिरोज शाह तुगलक ने उपज का 1/10 भू राजस्व के रूप में वसूल किया। तो किस भूमि से किया था 1/10 भू राजस्व के रूप में? जागीर भूमि से, खालिसा भूमि से, उसरी भूमि से या मदद मास भूमि से? तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, उसरी भूमि से। किससे? उसरी भूमि से। तो उसरी भूमि से 1/10 भाग वसूल किया था फिरोज शाह तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर 3 है, नीचे दिए गए वक्तव्य दिए गए हैं और कथन कारण से। कथन देखिए दिया है, अलाउद्दीन ने सीरी दुर्ग का निर्माण कराया। अलाउद्दीन ने सीरी दुर्ग का निर्माण कराया। कारण दिया है, वह मंगोलों से दिल्ली को सुरक्षित रखना चाहता था। वह जो है मंगोलों से दिल्ली को सुरक्षित रखना चाहता था। देखिए इसमें ए भी सही है, आर भी सही है, लेकिन आर जो है ए की सही व्याख्या नहीं करता है। तो इसमें आपका सॉरी, इसमें ए भी सही है, आर भी सही है और दोनों व्याख्या करता है। तो इसमें बी वाला सही ऑप्शन होगा, ए आर दोनों सही है और ए आर की सही व्याख्या है। तो ए बी इसमें आंसर होगा, दोनों सही है और व्याख्या भी करता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, निम्नलिखित में से किसकी रचना अमीर खुसरो ने नहीं की थी? दिया है खजाइन उल फुतू, तुगलकनामा, तारीख अलाई या ताजुल मासिर। तो इसमें से किसकी रचना जो है अमीर खुसरो द्वारा नहीं की गई थी? तो वो है ताजुल मासिर की। ताजुल मासिर। तो ताजुल मासिर किसकी, अगर ये पूछेगा इसकी रचना किसने किया था, तो इसकी रचना किया था हसन निजामी में। किसने? हसन निजामी।
हसन निजामी ने इसकी रचना किया था ताजुल मासिर की। और इसके अलावा खजाइन उल फुतू, तुगलकनामा, तारीख अलाई, ये सब जो है अमीर खुसरो की रचना है। क्वेश्चन नंबर 5 है कथन कारण से। कथन देखते हैं, बहलोल लोदी का राजत्व सिद्धांत बंधुता पर आधारित था, तो सही है। कारण दिया है बहलोल अफगान जनजातीय भावनाओं का आदर करता था, ये भी सही है। तो इसमें ए भी सही है, आर भी सही है, और आर जो है ए की सही व्याख्या भी करता है। इसमें आपका राइट आंसर ये होगा, ए आर दोनों सही है, परंतु ए की सही व्याख्या आर है। क्वेश्चन नंबर 6 है, निम्नलिखित चित्रकारों में से किसने मानसिक संतुलन बिगड़ने के कारण आत्महत्या कर ली थी? तो कौन सा चित्रकार था जिसका मानसिक संतुलन बिगड़ने के कारण वो जो है आत्महत्या कर लिया था? अब्दुल समद, बसावन, दसवंत या महेश? तो इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, दसवंत। दसवंत। तो दसवंत जो है अगर देखा जाए, अगर ये चित्रकार जो है अकबर के दरबार में था, यानी अकबर के चित्रकारों में से था, और अकबर के दरबार में मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो 17 प्रमुख चित्रकार थे और उसमें हिंदू 13 थे। 17 में से 13 हिंदू चित्रकार थे और उसी में से एक प्रमुख थे जिनका नाम था दसवंत। दसवंत, और इसने जो है आत्महत्या कर ली थी। सी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 7 है, जागीर के लिए आरक्षित भूमि कहलाती थी। तो जागीर के लिए आरक्षित भूमि क्या कहलाती थी? महाले जागीर, महाले खालसा, महाले पैबाकी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जागीर के लिए आरक्षित भूमि कहलाती थी जिसका नाम था महाले पैबाकी। महाले पायबाकी, इसके लिए जो जागीर आरक्षित भूमि कहलाती थी। तो महाल पैबाकी क्या होता था? देखिए, महाल पैबाकी वह भूमि होती थी जो राज्य के प्रमुख कर्मचारी होते थे उनको जो है तनख्वाह के बदले, जो वेतन मिलता था उसके बदले दी जाती थी, उसी को महाल पैबाकी कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर 8 है, शिवाजी ने किस दर से राजस्व वसूल किया? उपज का 1/2 भाग, उपज का 1/3 भाग, उपज का 2/3 भाग, उपज का 2/5 भाग। तो किस दर से भू राजस्व वसूल किए थे शिवाजी? तो वह दर था उपज का 2/5 भाग, उपज का 2/5 भाग, या कह सकते हैं 40%। कितना? 40%। यहाँ पर ऐसे न लेकर 40%, 20% ऐसे भी ऑप्शन बना सकता है। तो 40% या उपज का 2/5 भाग। इसका आंसर डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 9 है सुमेलित करने वाला। चलिए इसको सुमेलित करते हैं। पूना, पूना और उससे संबंधित शासकों का नाम दिया गया है। पूना के कौन थे? तो पूना के पेशवा, ग्वालियर के सिंधिया, नागपुर के भोसले और बड़ौदा के गायकवाड़। इस प्रकार ये सुमेलित हैं। इसमें ABC वाला नहीं लिखे, बस सुमेलित कर दिए आपको। क्वेश्चन नंबर 10 है, कथन और कारण से। कथन दिया है यहाँ पर 1750 तक मराठा राज्य पेशवाओं के नेतृत्व में एक राज संघ बन गया था, एक राज संघ बन गया था, सही है ये। कारण दिया है साहू के उत्तराधिकारियों के पास वास्तविक शक्ति नहीं थी, ये भी सही है और सही व्याख्या भी करता है, तो दोनों सही है। और ये जो है आर की सही व्याख्या भी करता है, ए जो है आर जो है ए की सही व्याख्या भी करता है, ए की सही व्याख्या आर है, यानी ए सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 11 है, विजयनगर साम्राज्य के निम्नलिखित राजाओं में से किसे आंध्र भोज के नाम से जाना जाता है? ये आसान क्वेश्चन है ये। देवराय प्रथम, विजयराय द्वितीय, कृष्णदेव राय या विरूपाक्ष द्वितीय। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा सी, कृष्णदेव राय। तो कृष्णदेव राय को जो है आंध्र भोज के नाम से जाना जाता है, आंध्र भोज के नाम से जाना जाता है। आंध्र भोज या अभिनव पिता भी कहीं कहीं दे देता है, अभिनव पिता या आंध्र पितामह जैसी उपाधि धारण किया था ये। क्वेश्चन नंबर 12 है, कृष्णदेव राय का आमुक्त माल्यदय किस भाषा में लिखा गया है? तो आमुक्त माल्यदय किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत, तमिल, तेलुगु या कन्नड़ में? इसका राइट आंसर होगा इसमें सी, तेलुगु में। क्वेश्चन नंबर 13 है, फारसी कविता का भारतीकरण करने वाला प्रथम कवि था। फारसी कविता का भारतीकरण करने वाला प्रथम कवि था, कौन था प्रथम कवि? अमीर हसन, अमीर खुसरो, फैजी या जुज्जानी। तो इसमें आपका राइट आंसर होगा बी, अमीर खुसरो। यानी फारसी कविता का भारतीकरण करने वाला प्रथम कवि का नाम था अमीर खुसरो। तो बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, कथन कारण से। कथन दिया है यूरोपीय व्यापारियों ने भारत में हुंडी प्रणाली का प्रचलन किया। तो ये तो सही है, हुंडी प्रणाली का प्रचलन किया। हुंडी मुगल भारत में प्रचलन थी, ये गलत है, मुगल भारत में प्रचलन में नहीं थी उतना। तो इसमें आपका ए सही है, आर गलत है, तो सी वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। ए सही है, सॉरी ए गलत है, आर सही है। फिर से देख लीजिए, गलत हो रहा है ये।
यूरोपीय व्यापारियों ने भारत में हुंडी प्रणाली का प्रचलन किया, ये गलत है। यूरोपीय व्यापारियों ने भारत में प्रचलन नहीं किया था, हुंडी मुगल भारत में प्रचलन थी, मुगल काल के शासकों द्वारा प्रचलित लाई गई, खासकर अकबर के द्वारा। तो इसमें आर सही है, ए गलत है आर सही है, तो सी वाला ऑप्शन होगा, ए गलत है आर सही है। क्वेश्चन नंबर 15 है, निम्नलिखित में से कौन औरंगजेब के शासनकाल का राजकीय इतिहासकार था? औरंगजेब के शासनकाल का राजकीय इतिहासकार इसमें पूछा जा रहा है कौन था? ईश्वरदास नागर, भीमसेन कायस्थ, खाफी खां या मोहम्मद काजिम। इसमें आपका राइट आंसर होगा डी मोहम्मद काजिम। कौन था? मोहम्मद काजिम। क्वेश्चन नंबर 16 है, अकबरनामा के निम्नलिखित भागों में से किसे आईने अकबरी कहा जाता था? तो अकबरनामा के किस भाग को आईने अकबरी के नाम से भी जाना जाता था? पहला भाग, दूसरा भाग, तीसरा भाग या चौथा भाग। इसमें आपका राइट आंसर होगा सी तीसरा भाग। तो अबुल फजल द्वारा ये रचित ये रचना है आईने अकबरी, अकबरनामा की अंतिम जिल्द है और अबुल फजल द्वारा इसे 7 वर्षों में कठिन परिश्रम के बाद इसको तैयार किया गया था और इसको 5 भागों में बांटा गया है। पूछेगा कितने भागों में अकबरनामा को बांटा गया है? 5 भागों में बांटा गया है। प्रथम जिल्द अकबर के जीवन से 30 वर्षों तक इतिहास है। दूसरे में अकबर के राज्याभिषेक के बारे में दिया गया है, राज्याभिषेक से लेकर 46 वर्षों तक। तीसरा भाग इसने जो है आईने अकबरी के 5 भागों में विभक्त किया गया है ये। क्वेश्चन नंबर 17 है, अकबर के शासनकाल में प्रचलित चौकोर चांदी के सिक्के का क्या नाम था? अकबर के शासनकाल में प्रचलित चौकोर चांदी के सिक्के का क्या नाम था? रुपया, मोहर, जलाली या दिनार। इसमें आपका राइट आंसर सी सही होगा, जलाली। क्या था? जलाली। जलाली एक जो है चौकोर रुपया होता था। और अगर वजन पूछेगा जलाली कितना होता था? 175.5 ग्रेन। 175.5 ग्रेन का ये होता था जलाली सिक्का। क्वेश्चन नंबर 18 है, कथन कारण से है, जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को मृत्युदंड दिया, सही है। सिख गुरु ने विद्रोही खुसरो का समर्थन किया, भी सही है, इसलिए मृत्युदंड या दोनों से यह व्याख्या भी करता है तो ये सही हो जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से किसे आधुनिक उर्दू शायरी का जन्मदाता कहा जाता है? किसे जो है आधुनिक उर्दू शायरी का जन्मदाता कहा जाता है? तो इसमें दिया है अमीर खुसरो, मिर्जा गालिब, मीर अली, मीर तकी मीर या वली दकनी। तो इसमें राइट आंसर होगा डी वली दकनी। तो वली दकनी को जो है आधुनिक उर्दू शायरी का जन्मदाता कहा जाता है। इसमें राइट आंसर डी सही होगा।
क्वेश्चन नंबर 20 है और अंतिम क्वेश्चन है, दिल्ली में खैरुल मनाजिल नामक मदरसे का निर्माण कराया था। तो खैरुल मनाजिल नामक मदरसे का निर्माण दिल्ली में किसके द्वारा कराया गया था? हमीदा बानो बेगम, माहम आगह, गुलबदन बेगम या शाह बेगम? इसमें आपका राइट आंसर होगा माहम अगह। माहम अगह ने जो है खैरुल मजलिस नामक मदरसे का निर्माण कराया था दिल्ली में। ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक कर अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।